हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का unacademy के official YouTube channel Bank Pro पर। मैं Sahil Charaya तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं। सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार, जय श्री राम, राधे राधे, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब गाइस? एंड उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे। And this is the session of computers, जहां पर हम टॉपिक वाइज क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड अगर आप रेगुलर प्लेलिस्ट देखते हो तो बहुत सारे आपको कंटेंट यहाँ पर मिल जाएंगे जिसे आप कवर कर सकते हो, टारगेट कर सकते हो अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, प्रॉपरली कवर करते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपके टॉपिक वाइज में हमारा जो टारगेट चल रहा है that is computer fundamental. Fundamental के क्वेश्चन को हम कवर कर रहे हैं, तो उसी सीरीज को हम आगे बढ़ाएंगे, टारगेट करेंगे। तो आप में से जितने भी कैंडिडेट लाइव हैं, please share the session maximum, ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट कवर कर पाएं, टारगेट कर पाएं और प्रॉपरली पार्टिसिपेट कर पाएं आज के सेशन के अंदर। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए आपकी स्क्रीन पर, warm booting when a computer is restarted by pressing the combination of which key. Warm booting के लिए कौन सी शॉर्टकट की यूज की जाती है, या आप ये भी बोल सकते हैं रीस्टार्ट करने के लिए कौन सी आपकी शॉर्टकट की का यूज किया जाता है, वो आपको बताना है। For restart the computer which combination key is used for that, वो आपको बताना है। तो यहां पर अगर अपनी बात करें रीस्टार्ट करने के लिए हमारी शॉर्टकट की होती है control plus alt plus delete, option number B is the right answer. देखिए आपकी जो बूटिंग है ना वो मेनली दो टाइप की होती है। एक होती है आपकी कोल्ड बूटिंग, दूसरी होती है वार्म बूटिंग। कोल्ड बूटिंग का मतलब है कंप्लीटली शट डाउन करने के बाद जब आप कंप्यूटर को फिर से स्टार्ट करेंगे या पहली बार स्टार्ट करेंगे, कंप्लीट शट डाउन करने के बाद जब आप कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं या पहली बार स्टार्ट करते हैं वो कोल्ड बूटिंग कहलाता है। और चलते हुए कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना आपका क्या कहलाता है, वार्म बूटिंग कहलाता है। तो शटडाउन के लिए शॉर्टकट की आपसे पूछी जाती है तो वो है Alt plus F four। और रीस्टार्ट करने के लिए शॉर्टकट की पूछी जाती है that is control plus alt plus delete.
ठीक है, यही जो शॉर्टकट की है इसे मैं टास्क मैनेजर भी ऑन कर सकता हूं। टास्क मैनेजर के लिए भी यही शॉर्टकट की यूज की जाती है, याद रखिएगा, टास्क मैनेजर के लिए भी यही शॉर्टकट की यूज की जाती है। Next question, which one is the first and foremost system software that manage the hardware and application software? इनमें से कौन सा आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को मैनेज करता है, वो आपको बताना है। जो हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को मैनेज करता है तो वो है जी आपका operating system. Option number C आपका बिल्कुल सही उत्तर है। उसे हम ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, operating system also is the first program loaded into RAM, loaded into RAM when you start your computer. जब आप कंप्यूटर को स्टार्ट कर देते हो तो पहला प्रोग्राम कौन सा है जो रैम में लोड होता है? वो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम ही है। इसका मेन जो पर्पस है वो क्या है? इंटरफेस प्रोवाइड करवाना और मैनेजमेंट टास्क करना। Next question, when one manage file held on various storage device as well as transfer from file one storage to another storage device, इनमें से कौन सी आपकी टर्मोलॉजी है जो स्टोरेज को मैनेज करती है या ट्रांसफर को मैनेज करती है, वो आपको बताना है। वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन, आराम से कवर कर सकते हो। आपका सही उत्तर क्या होगा? आंचल, आ, आपको जब मेरी आप Special Classes में आओगे तो वहां पर आप डाउनलोड कर सकते हो मेरी पीडीएफ को। डेली हंड्रेड क्वेश्चन का टारगेट होता है और वहां पर आपको अदर इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी किस तरह से आप सभी पीडीएफ को ले सकते हो। तो आपका सही उत्तर होगा दैट इज फाइल मैनेजमेंट। हम जो फाइल मैनेजमेंट यूज करते हैं वो कौन सा है? हमारे डेस्कटॉप के अंदर हम जो फाइल मैनेजमेंट यूज करते हैं वो कौन सा है? वो है विंडो एक्सप्लोरर। याद रखना, यहां पर कंफ्यूज मत हो जाना। Internet Explorer is a a browser. Internet Explorer जो है हमारा, वो हमारा ब्राउजर है।
और विंडो एक्सप्लोरर हमारा फाइल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है। Next question, which one is an interface between process and operating system? Operating system और प्रोसेस के बीच में इंटरफेस का काम कौन करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा सही उत्तर क्या होगा। Which one is an interface between process and operating system? क्या होगा आंसर वो आपको बताना है। That is system call, option number C is the right answer. देखिए सिस्टम कॉल बेसिकली है क्या? सिस्टम कॉल है आपकी कमांड, ठीक है। मान लो आप कंप्यूटर पे कोई फाइल को ओपन करना चाहते हो, कमांड दोगे, यस और नो, यानी कि उस प्रोसेस को शुरू करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू आप कमांड दोगे भी ये काम मुझे करवाना है, फाइल मुझे ओपन करनी है, फाइल मुझे रीड करनी है, मुझे यहां पर राइट पर ऑपरेशन करना है, इस फाइल को मुझे क्लोज करना है, एनीथिंग, उसके लिए आप कमांड देते हो। किसी भी प्रोसेस को चलाने के लिए, उसको एग्जीक्यूट करवाने के लिए, उसे कोई भी काम आपको करवाना है, तो उस कमांड को हम क्या बोलते हैं? हम सिस्टम कॉल बोलते हैं। अब यहां पर fork is also very important thing. Fork भी आपकी एक सिस्टम कॉल है, ये सिस्टम कॉल का एक नाम है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया व्हाट इज फोक। फोक क्या है? हमारी सिस्टम कॉल है for create new process. New process को क्रिएट करने के लिए ये आपकी सिस्टम कॉल है जिसका नाम है फोक, ठीक है। और किससे ये न्यू प्रोसेस आपकी क्रिएट करता है? फ्रॉम एग्जिस्टिंग वन या एग्जिस्टिंग प्रोसेस। एग्जिस्टिंग प्रोसेस की नई आपकी प्रोसेस जनरेट कर देता है। Next question, which of the following company developed the microprocessor? Microprocessor बनाने वाली कौन सी कंपनी है ये आपको बताना है। वेरी सिंपल थिंग, जल्दी से बताइएगा सही उत्तर क्या होगा। माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनी कौन सी है? वो है आपकी I B sorry Intel, option number A सबसे बिग कंपनी है माइक्रो प्रोसेसर बनाने की। जो माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सी जनरेशन में आया था? माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सी जनरेशन के अंदर आया था? वो आया था जी फोर्थ जनरेशन में। Next question, who among the following is known as father of modern computer science? Father of modern computer science किसे बोला जाता है? Father of modern computer science किसे बोला जाता है?
Father of modern computer science, तो वो है जी Alan Turing. Option number B, Alan Turing is the right answer. अगर मैं आपसे पूछ लेता फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, तो फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर जो हैं वो हैं आपके चार्ल्स बेबेज। ठीक है जी। Next question, what version of Windows did Microsoft stop supporting from April 2014? 2014 में कौन सा आपका जो वर्जन है वो डिसकंटिन्यूड कर दिया गया था, वो आपको बताना है। कौन सा वर्जन डिसकंटिन्यूड कर दिया गया था वो आपको बताना है। तो जो आपका डिसकंटिन्यूड हुआ था वो था आपका window XP, option number A. आजकल इसका आपको नया अपडेट नहीं मिलेगा। डिसकंटिन्यूड का मतलब क्या होता है कि नए अपडेट नहीं आएंगे। पुराने वर्जन को आप डाउनलोड जरूर कर सकते हो लेकिन उसके नए अपडेट्स आपको नहीं मिलेंगे। Very good morning Richa. Next, the computer that process both analog and digital is called what? Analog और डिजिटल का कॉम्बिनेशन क्या कहलाता है? Very simple question. अब यहां पर मैं आपसे कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछ लूंगा जो यहां से आपका टारगेट होता है, वो है आपका hybrid computer, option number B. इनमें से एक्यूरेसी के बेस पर कौन से बेस्ट कंप्यूटर है, एनालॉग या डिजिटल? एनालॉग या डिजिटल में एक्यूरेसी के बेस पर कौन सा अच्छा है? एक्यूरेसी के बेस पर कौन सा अच्छा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो वो है जी आपका एनालॉग कंप्यूटर। अगर आपसे पूछ ले जो डिजिटल कंप्यूटर हैं वो किस बेस पर वर्क करते हैं, डिजिटल जो कंप्यूटर हैं वो किस बेस पर वर्क करते हैं, तो उनका बेस जो है वर्क करने का वो है काउंटिंग। किस पर बेस पर काम करते हैं? काउंटिंग के बेस पर काम करते हैं। फिर यहां पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जो एनालॉग कंप्यूटर हैं वो किस तरह के सिग्नल पर काम करते हैं? एनालॉग कंप्यूटर किस तरह के सिग्नल पर काम करते हैं? That is continuous signal. फिर आता है डिजिटल कंप्यूटर किस तरह के सिग्नल पर काम करते हैं, तो आपका यहां पर क्या आ जाएगा? डिजिटल कंप्यूटर वो करते हैं डिजिटल सिग्नल पर, या आप उसे बोल सकते हो डिस्क्रीट सिग्नल पर।
और हाइब्रिड कंप्यूटर दोनों पर ही काम करते हैं क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन है। ठीक है जी। Next, a 32 bit computer can access dash byte at a time. एक 32 बिट जो कंप्यूटर है वो कितने बाइट को एक्सेस कर सकता है वो आपको बताना है। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, आंसर होगा चार बिट के बाइट के ऊपर, सॉरी। देखिए एक बाइट जो होता है वो आपका आठ बिट के बराबर होता है। अगर आपको 32 बिट लेकर आना है तो कितनी बाइट होनी चाहिए? चार बाइट आपके पास होनी चाहिए। दैट्स इट, यही आपका answer. The first generation computer has, generation से डेफिनेटली आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन पूछे आते हैं और हर एग्जाम में आते हैं जनरेशन से। तो फर्स्ट जनरेशन का पूछा है, किसका यूज होता था? Vacuum tube and magnetic drum. Magnetic tape and transistor किसमें होता था? सेकंड जनरेशन के अंदर। और आईसी किसमें होता था? थर्ड जनरेशन के अंदर। That's it. Next, punch card were first introduced by, punch card को इंट्रोड्यूस्ड यानी कि इन्वेंट किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। Punch card last year generation से एक क्वेश्चन पूछा गया था, दो क्वेश्चन आए थे, एक तो फर्स्ट जनरेशन पूछा गया था एक एग्जाम में, दूसरा ये पूछा था कि फर्स्ट जनरेशन में एज ए इनपुट डिवाइस किसका यूज होता है। मैंने क्लास में थ्योरी में करवाया हुआ था तो काफी कैंडिडेट तो अच्छे से करके आए थे। आप बताइएगा फर्स्ट जनरेशन में एज ए इनपुट डिवाइस किसका यूज होता था। अगर लास्ट ईयर पेपर को अगर आपने देखा है तो आपने जरूर ऑब्जर्व किया होगा। तो फर्स्ट जनरेशन में एज ए इनपुट डिवाइस हम यूज करते हैं that is punch card. Punch card की थ्योरी किसने दी थी? अब यहां ध्यान से देखिएगा, ये बात समझने वाली है। पंच कार्ड की थ्योरी या कॉन्सेप्ट किसने दिया था? वो लिया था जैकार्ड लूम ने, जैकार्ड लूम ने। लेकिन पंच कार्ड का इन्वेंशन किसने किया था? वो किया था जी हरमन होलरिथ ने।
तो यहाँ पर अब आपको पंच कार्ड के बारे में पता चल गया होगा किस किस बात को आपको कवर करना है, ठीक है। रवि, मिनिमम 45 मिनट क्लास चलेगी, 45 मिनट प्लस भी हो सकते हैं, मिनिमम 45 मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपके एग्जाम है तो उसी हिसाब से आपका पैटर्न रहेगा। एक कंप्यूटर सिस्टम इंक्लूड, एक कंप्यूटर सिस्टम में क्या क्या होता है वो आपको बताना है। यस बिल्कुल, MP, RRB, clerical and PO को टारगेट करते हुए ही ये सीरीज चल रही है और रेगुलर चलेगी आपके एग्जाम तक। एक कंप्यूटर सिस्टम में ये सारी चीजें इंक्लूड होती हैं। All of the above is the right answer. Next, the term dash refer to any computer component that is required to perform work. किसी भी कंप्यूटर पर कोई भी काम करवाने के लिए किसकी जरूरत होती है आपको? जैसे अब आपको मान लो यूट्यूब पर क्लासेस लेनी है किसी भी एजुकेटर की, तो आपको क्या चाहिए? एक लैपटॉप या फिर आपको मोबाइल चाहिए, इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, तभी आप यूट्यूब की क्लासेस को ले पाओगे। तो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं रिसोर्सेज। इसे हम क्या बोलते हैं? रिसोर्सेज। वैसे ही कंप्यूटर पर आपको कोई भी काम करवाना है तो आपको क्या चाहिए? कम, आपको कंप्यूटर के कंपोनेंट चाहिए। उन कंपोनेंट को क्या बोलेंगे? रिसोर्सेज बोलेंगे। आपको बोला था कंप्यूटर कंपोनेंट को किस नाम से जाना जाता है, ना कि ये पूछा था क्या चीज रिक्वायर्ड होती है। कंप्यूटर कंपोनेंट को बोला जाता है आपका resources. Next, which of the following is not true about computer file? Computer file के बारे में कौन सी स्टेटमेंट गलत है? Every file has a file name. They are collection of data saved to a storage medium. A file extension is established by the user to indicate the file content. All file contain data, none of these. तो भाई जो आपका फाइल का एक्सटेंशन है वो यूजर नहीं कवर करता, ठीक है, ये आपकी गलत स्टेटमेंट है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। एमपी देखिए यहां पर मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूं प्लस आपको डिटेल्ड दे रहा हूं, है ना, डिटेल्ड प्रैक्टिस सेशन है आपका। अगर आपको थ्योरी करनी है कंप्लीट एग्जाम से पहले तो आप जरूर प्लस को टारगेट करिए, वहां पर अदर सब्जेक्ट की भी आपकी प्रिपरेशंस हो जाएंगी, मेंस लेवल की अदर सब्जेक्ट भी आपके टारगेट हो जाएंगे, एक ही Subscription मॉडल है। और अगर आप प्लस पर आना चाहते हैं, you can use the referral code ERLIVE for maximum rebate, for discount आप ये यूज कर सकते हैं। Next, the dash is responsible for performing calculation and contain decision making mechanism. Calculation के लिए और डिसीजन मेकिंग मैकेनिज्म के लिए किस चीज की रिक्वायरमेंट होती है वो आपको बताना है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये।
Again very simple question, arithmetical and logical unit, जिसमें अर्थमेटिक यूनिट का काम होता है कैलकुलेशन और लॉजिकल यूनिट का काम होता है आपका comparison. Next question, one who design, write, test and maintain computer is called what? जो सारे काम कर सकता है, डिजाइनिंग, राइट, टेस्ट, मेंटेन, उसे क्या बोलते हैं वो आपको बताना है। उसे बोला जाता है जी प्रोग्रामर। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, प्रोग्रामर बोला जाता है उसे। Next, if a computer has more than one processor then it is known as. अगर किसी कंप्यूटर के पास एक या एक से ज्यादा प्रोसेसर है तो उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। If a computer has more than one processor then it is known as, उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। तो उसे बोला जाता है जी multi processor. Option number B is the right answer. A collection of system program that controls and coordinate the overall operation of computer system is known as. सारे के सारे कलेक्शन सिस्टम प्रोग्राम का जो कंट्रोल भी करेगा, कोऑर्डिनेट भी करेगा कंप्यूटर सिस्टम को, उसे क्या बोला जाएगा? तो देखिए भाई, सिस्टम प्रोग्राम का कलेक्शन क्या सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं होना चाहिए? Next, the content of dash are lost when computer turn off. किसका कंटेंट लोस्ट हो जाता है जब हम कंप्यूटर को टर्न ऑफ कर देते हैं, वो आपको बताना है। तो एग्जैक्टली मैं आंसर करूं तो वो तो बनेगा जी रैम। रैम का कंटेंट ऑफ हो जाता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसे आप मेमोरी बोल सकते हो। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, मेमोरी। क्यों? क्योंकि ये आपकी वोलेटाइल इन नेचर होती है। वोलेटाइल का मतलब ये होता है कि इसका डाटा लोस्ट हो जाता है। रैम को क्या बोला जाता है? वेटिंग रूम ऑफ प्रोसेसर भी बोला जाता है।
Waiting room of processor भी बोला जाता है। मेन टाइप इसके कौन कौन से हैं वो भी देखिएगा रैम के। इसमें आ जाता है आपके पास एस रैम, स्टेटिक रैम जो फास्टेस्ट है। दूसरा आ जाता है डी रैम जो कि है डायनेमिक रैम जिसे बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ती है। और तीसरा आ जाता है वी रैम जो वीडियो के लिए यूज होती है, वीडियो रैम। जो ज्यादातर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ये तीन है। हालांकि इसके अलावा नॉन वोलेटाइल रैम भी होती है और सिंक्रोनियस डायनेमिक रैम भी आपकी होती है। Next question, expansion cards are inserted into, expansion card को किसमें इंसर्ट किया जाता है वो आपको बताना है। जैसे आपका मोबाइल के अंदर आपको मेमोरी को बढ़ाना है, बढ़ा सकते हो, उसके लिए आपको मेमोरी कार्ड डालना पड़ता है। कहां डालते हो? स्लॉट में डालते हो। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, स्लॉट्स में उसे इंसर्ट किया जाता है। नेक्स्ट, आप सभी के लिए मैं आपको ये डिटेल और दे दूं, मेरी डेली FREE Special Classes भी होती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसमें हम टारगेट करते हैं आपके हंड्रेड क्वेश्चन को, ठीक है। टिल एग्जाम ये रेगुलर चलेगी, टाइमिंग फिक्स रहेगा साढ़े तीन बजे, जिसे आप कवर कर सकते हो, टारगेट कर सकते हो अपने एग्जाम के लिए। Next, which of the following technique is used in high speed modem? High speed modem में कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज होता है वो आपको बताना है। डेली साढ़े तीन बजे दोपहर को, बिल्कुल। अगर आपसे कोड मांगे FREE content को कवर करने के लिए तो आप ERLIVE कोड यूज कर सकते हैं। FREE content के लिए आपसे एक्सेस करने के लिए कोड मांगे, कोई चार्जेस नहीं है इसकी। तो हाई स्पीड मॉडम में यूज करते हैं हम TDM, that is known as time division multiplexing. क्या करता है ये? डिजिटल सिग्नल का मल्टीप्लेक्सिंग करता है। बहुत सारे अलग-अलग जो आपके सिग्नल हैं उनको एक ही पाथ पर लेकर जाता है, multiplexing. Next, a single application that combine the major feature of server type of application is called what?
एक सिंगल एप्लीकेशन जो आपके बहुत सारी अलग अलग एप्लीकेशन की फीचर को कवर कर ले उसे क्या कहते हैं? अभी चल रहा है पार्ट नंबर फोर, आपका बुधवार तक खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका वेडनेसडे होगा तब तक हम पेस कोर्स को खत्म कर देंगे, फिर रिवीजन बैच आपका शुरू हो जाएगा। Yogesh, that is known as integrated software. इसका एग्जांपल बताता हूं, like M S Office. M S Office एक आपकी सिंगल एप्लीकेशन नहीं है, इसके अंदर आपको क्या क्या मिल जाता है? एम एस वर्ड मिल जाता है, एम एस पावर पॉइंट मिल जाता है, एम एस एक्सेल मिल जाता है, एम एस पब्लिशर मिल जाता है, एम एस एक्सेस मिल जाता है, एम एस आउटलुक मिल जाता है, एम एस पिक्चर मैनेजर मिल जाता है, एम एस वन नोट मिल जाता है। ये सारे का कॉम्बिनेशन है, लेकिन इंस्टॉल आपको एक ही करना होता है। तो that is known as integrated software. MS Office is the best example of that. Next, in next generation web content development language is dash typically refer to a suite of technology that allow developer to store data in readable format. कौन सी है next generation web content development language? और इसका मैं आपको रीजन भी क्लियर करूंगा भी क्यों बोलते हैं हम इसे। तो वो है जी आपकी एक्सएमएल। काफी कैंडिडेट को ये नहीं पता होगा। फुल फॉर्म है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। मुझे एक बात बताइए, आपने ये बात जरूर सुनी होगी एमएस वर्ड का या पावर पॉइंट और एक्सेल, इनके सभी एक्सटेंशन चेंज हुए हैं। पहले था आपका डीओसी, नया हो गया डॉट डीओसीएक्स। यस और नो सुना हुआ है सभी ने ये वाला, है ना? अब यहां पर जो नया एक्स जोड़ा है, एक्स क्या है? ये एक्सएमएल ही तो है, ताकि आपकी जो भी एप्लीकेशन है उसे हम क्या बना सके, वेब बेस्ड बना सके। Next question, structured programming language such as C, COBOL, Fortran were used in which of the following computer generation? किस जनरेशन में इसका यूज होता था वो आपको बताना है। जनरेशन का ये भी अच्छा क्वेश्चन है, किस जनरेशन के अंदर हम हाई लेवल लैंग्वेज को यूज करते हैं प्रॉपरली, तो वो है आपकी थर्ड जनरेशन लैंग्वेज। बड़ा ही सिंपल फॉर्मेट है। फर्स्ट जनरेशन में आप याद रखोगे मशीन लैंग्वेज यूज होती थी प्रॉपरली। सेकंड जनरेशन में प्रॉपरली यूज होती थी असेंबली लैंग्वेज।
और थर्ड जनरेशन के लिए हाई लेवल लैंग्वेज। और आज भी हम किस लैंग्वेज पर काम कर रहे हैं? हाई लेवल लैंग्वेज पर ही काम कर रहे हैं। Next, which of the following transform input data into output data? Input data को आउटपुट डाटा में कौन बदलता है? इनपुट डाटा को आउटपुट डाटा में कौन बदलता है ये आपको बताना है। तो इनपुट को आउटपुट में बदलता है जी हमारा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और इसे हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं, इसे हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं। Next, what do we call a storage device where the access time is effectively independent of the location of data? मतलब लोकेशन से हमें कुछ लेना देना नहीं है, हम कहीं से भी अपने डाटा को एक्सेस कर सकते हैं, वो आपको बताना है। कहीं से भी हम डाटा को एक्सेस कर सकते हैं, वो आपको बताना है। तो उसे बोलते हैं हम direct access storage device, direct access storage device. ठीक है जी। दूसरी बात यहां पर अगर अपनी करें, इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? इसके एग्जाम्पल हैं हार्ड डिस्क, जिसके साथ डिस्क वर्ड आ गया वो तो रखनी ही रखनी है, floppy disk, magnetic disk, SSD, pen drives, ये सारे के सारे आपके किसके हैं? डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज डिवाइसेस के एग्जाम्पल हैं सारे के सारे। Next, which among the following is a high level language used to develop software application in compact, efficient code that can be run on the different type of computer with minimal change? Fatal question है, याद रखना पड़ेगा भाई। ऐसी कौन सी हाई लेवल लैंग्वेज है जिसमें हम सॉफ्टवेयर को कॉम्पैक्ट छोटी एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं, थोड़ा सा चेंज करते ही उसमें बदलाव कर सकते हैं उसके फीचर्स में, that is COBOL. Full form common business oriented language.
ठीक है जी। दूसरी बात, this is the first language for business. व्यापारिक दृष्टिकोण से जो सबसे पहली लैंग्वेज बनी थी वो भी आपकी कोबोल ही थी। Next question, which among the following is not a search engine. इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है वो आपको बताना है। अब यहां दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो सकती है, बाकी सारे, बाकी तो आपको क्लियर हो जाएंगे। कौन सा सर्च इंजन नहीं है, तो भी वॉल्फ्राम अल्फा नहीं है, बाइदू सर्च इंजन है, this is a search engine of China, China का है जी वो। Next question, which among the following was the India's first teraflop super computer. अब काफी कैंडिडेट को ये नहीं पता होगा कि टेराफ्लॉप क्या है, तो पहले मैं आपको फ्लॉप बता देता हूं। जो सुपर कंप्यूटर है उसकी स्पीड का मेजरमेंट जो होता है वो फ्लॉप्स में होता है। किसमें होता है जी? फ्लॉप्स में होता है। अब ये क्या है flops? That is floating point operation per second. ठीक है जी। अब आपने टर्मिनोलॉजी सुनी होंगी जैसे मेगा बाइट, ठीक है, गीगा बाइट, टेराबाइट, सुनी हुई है ना, टीबी, जीबी, एमबी, उसी में ही आपने ये जोड़ दिया मेगा फ्लोप्स, गीगा फ्लोप्स, टेराफ्लोप्स। अब इनमें से हाईएस्ट कौन से इन तीनों में से? तो ही आपको पता है जैसे टेरा सबसे हाईएस्ट होता है तो यहां टेराफ्लोप्स आपकी हाईएस्ट हो जाएगी जो दिए गए हैं उनमें से, पेटाफ्लोप्स उससे भी ज्यादा हो जाएगी। तो इंडिया का ऐसे ही आपको बताना था फर्स्ट टेराफ्लोप सुपर कंप्यूटर, वो है Param Padma. Option number C is the right answer, वो है परम पद्म। अब मैं बात करता हूं इंडिया का लेटेस्ट सुपर कंप्यूटर का। कौन सा है जी इंडिया का लेटेस्ट सुपर कंप्यूटर?
तो इंडिया का लेटेस्ट सुपर कंप्यूटर है दैट इज परम सिद्धि। इसकी स्पीड किसमें है? इसकी स्पीड है नियर अबाउट 5.6 पेटाफ्लोप्स, और आपको पता होगा वर्ल्ड में इसका सिक्सटी थर्ड रैंक है जी। ठीक है जी, तो स्पीड से आपको पता चल गया होगा किस तरह से क्या चीज टारगेट की जाती है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हर एक चीज अच्छे से समझ आ रही है ना, पूरा फोकस करिए, definitely you will rock in the computer. और कंप्यूटर ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर आप फुल मार्क्स लेकर आ सकते हो, इसको हल्के में मत लेकर जाओ। आप सभी से यही रिक्वेस्ट है, जिन भी कैंडिडेट का सिलेक्शन लास्ट ईयर, उससे लास्ट ईयर कभी भी एक या दो नंबर से रहा है ना, उसको इसकी इंपॉर्टेंस पता है। अगर मैं आपको ये बात बोलूं, अब ध्यान सुनना, मैथ में आपको आधे मार्क्स लाने, आउट ऑफ फोर्टी ट्वेंटी लाने हैं, are you agree with that? आप एग्री हो गए क्या कि मैथ में यार ट्वेंटी लेकर आने आउट ऑफ फोर्टी? नहीं, आपकी कोशिश क्या होती है फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी लेने। तो ये तो ट्वेंटी मार्क्स का है, मैं मानता हूं। तो डेफिनेटली यहां पर अपने क्यों सोचते हैं कि इसमें तो अपने को पास ही होना है, या इससे तो मैं पार कर ही लूंगा। ये सोचो ना आउट ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी कैसे लेकर आ सकता हूं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करनी है। आप कहीं से भी पढ़े, कैसा भी पढ़े, लेकिन मेरा टारगेट यही है कि आपके मैक्सिमम मार्क्स आने चाहिए। प्रैक्टिस के लिए आप जरूर फॉलो करें सभी सेशंस को, स्पेशल को। यूट्यूब पर मेरी काफी क्लासेस पढ़ी हैं, पहले से भी बहुत सारी क्लासेस पढ़ी हैं, तो उसे आप टारगेट कर सकते हैं। What kind of operation can computer carry out? Very simple, arithmetical and logical करता है, जो आपका एएलयू यूनिट करती है। Next question, which of the following comprise the input device? Input device का कॉम्बिनेशन कौन सा है वो आपको बताना है। इनपुट डिवाइस का कॉम्बिनेशन कौन सा है? तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, दोनों की दोनों ही इनपुट डिवाइस है, दोनों की दोनों ही इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड और mouse. This is the primary input device. इसके बिना कंप्यूटर हम प्रॉपर वर्क भी नहीं कर पाते। और कंप्यूटर में हम लगभग बीस तरह की इनपुट डिवाइसेस स्टडी करते हैं थ्योरी के अंदर, और आउटपुट डिवाइसेस लगभग चार से पांच टाइप के अलग-अलग थ्योरी में कवर करते हैं। Next, which among the following is used for denoting the detectable movement of computer mouse? Computer mouse का जो भी आपका मूवमेंट है उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है।
उसे बोलते हैं जी हम Mickey. Option number B is the right answer, Mickey Mouse. याद रखने का बड़ा ही सिंपल तरीका। In computing one nibble is equal to, एक निबल किसके बराबर होते हैं? तो कंप्यूटर के अंदर सबसे स्मॉलेस्ट जो यूनिट है वो है आपकी बिट। अगर आप चार बिट को जोड़ दोगे तो वो बन जाएगा हमारा निबल। अगर आप आठ बिट को जोड़ दोगे तो वो बनेगा बाइट। उसके बाद पैटर्न आया था 1024 का। 1024 बाइट को जब आप जोड़ दोगे तो उसे बोल दोगे वन किलोबाइट। 1024 किलोबाइट को जोड़ दोगे तो वो बन जाएगा वन मेगाबाइट। 1024 मेगाबाइट को जोड़ दोगे तो वो कहलाएगा वन गीगाबाइट। अब इसी तरह से आगे चलता रहेगा। लार्जेस्ट यूनिट कौन सी आएगी मुझे ये बता दो। इसी तरह चलते जाओगे तो लार्जेस्ट यूनिट सबसे लास्ट में कौन सी आएगी, तो वो आती है जी आपकी जियो। तो यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा वन निबल चार बिट के बराबर होता है। Next question, which among the following is the correct order in which popular company Apple release them? Apple ने जो अपने सारे के सारे अलग-अलग आइटम रिलीज की उसके बारे में पूछा है। सबसे पहले क्या आया था, बाद में क्या आया था, वो आपको बताना है। इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको यहां बताना है। तो देखिए भाई, सबसे पहले आया था आपका मैक, फिर आया था आईपोड ऑडियो सुनने के लिए, फिर आया था आईफोन, फिर आया था iPad. Option number C is the right answer. Next, daily मेरी करंट अफेयर की भी क्लास होती है, ठीक है। प्योरली आपकी मेंस के एग्जाम के अकॉर्डिंग इसे अपने कवर कर रहे हैं। जनवरी से लेकर अगस्त तक का करंट अफेयर प्लस बैंकिंग के क्वेश्चन प्लस स्टेटिक के क्वेश्चन, ये हम रिवीजन करते हैं, मतलब टेस्ट फॉर्मेट में करते हैं। इसका मॉक होता है थर्टी मिनट सिक्सटी क्वेश्चन डेली सुबह आठ बजे, तो इसे आप कवर कर सकते हैं ऑन डेली बेसिस। Unacademy की ऐप पर ये क्लासेस होती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस हैं, कोई चार्जेस नहीं है इसके। Next, what kind of operation can computer carry out? Computer जो है वो किस तरह के ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकता है वो आपको बताना। ये हो चुका है हमारा। Modern computer follow a generalized set of instruction to perform any function. What are these instruction better known as? यानी कि अगर मैं इसे आसान वे में करूं, बहुत ही आसान question, set of instruction is known as what?
That is set of instruction is known as was program. देखो क्वेश्चन को देखकर जल्दबाजी में गलत नहीं करना। क्वेश्चन में आपको दे रखा है, देखिए मैं आपको सारे बता देता हूं। अगर आपसे पूछता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, कभी भी किसी भी क्वेश्चन में आ जाता है तो आपका आंसर बनता है प्रोग्राम। अगर बन जाएगा सेट ऑफ प्रोग्राम आपके पास आ जाए तो आप क्या बोलोगे, उसे आप बोलोगे सॉफ्टवेयर। अगर आपके पास आ जाए सेट ऑफ सॉफ्टवेयर तो आप क्या आंसर करोगे, आप आंसर करोगे इंटीग्रेटेड सॉफ्टवेयर। इसे आप एप्लीकेशन सूट या एप्लीकेशन पैकेज भी बोल सकते हो, है ना। नेक्स्ट कुछ रूल्स के ऊपर भी क्वेश्चन आया था। अब तीन रूल्स बताता हूं आपको, ध्यान से समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे ये पूछ ले set of computer, set of rules जो ये बताए कंप्यूटर को which action you are performing या which operation you are performing, उसे क्या बोलते हैं। Set of rules for computer, जो कंप्यूटर के ये बोले कि कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। यही तो कहानी गोल होती है। अब आपके पास ये आ जाए set of rules for data communication, for data communication in network, उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम प्रोटोकॉल। और तीसरा आपके पास आ जाए set of rules for define database, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोसीजर बोलते हैं। तो द सेट ऑफ रूल्स पर भी आपके तीन क्वेश्चन बनते हैं जिसको आप ध्यान में रख सकते हैं। Next, which of the following is the processing unit in the computer. Computer में जो प्रोसेसिंग यूनिट काम आती है उसे क्या बोलते हैं। वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन, आराम से कवर कर सकते हैं। That is CPU, central processing unit. Next, what part did the first analytical engine incorporate with made it the first design for general purpose computer? Analytical engine में ऐसे कौन से पार्ट थे जो जनरल पर्पस कंप्यूटर को डिजाइन को डिफाइन करते थे?
और वो पहला आपका कौन सा कंप्यूटर था जिसकी वजह से चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर बोला गया था, वो भी यही था, दैट इज एनालिटिकल इंजन। तो इसमें ये सारी चीजें होंगी तभी तो कंप्यूटर की डिजाइन को बताएगा। Option number D, all of the above is the right answer. Which of the following was considered as world first fully automatic digital computer? World का first fully automatic digital computer कौन सा है? फुली ऑटोमेटिक डिजिटल कंप्यूटर, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दैट इज Z3। ठीक है, अगर आपसे पूछ ले world first freely programmable computer, उसका नाम है जी आपका Z1। फर्स्ट कॉमेरिकल कंप्यूटर, उसका नाम है जी Z4। और फर्स्ट फुली ऑटोमेटिक डिजिटल कंप्यूटर वो है जी आपका Z3। Next question, which of the following stand for the input function of the computer? Computer का इनपुट फंक्शन क्या क्या काम होता है वो आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिए सही उत्तर क्या होगा। Input function of computer is what? Very very simple question. तो इनपुट फंक्शन होता है रिसीविंग और accepting information from outside sources. Option number A आपका बिल्कुल सही उत्तर है। Next question, what was the name of the first vacuum tube invented by Lee de Forest? Lee de Forest के द्वारा जो फर्स्ट वैक्यूम ट्यूब बनाई गई थी उसका नाम बताना है। तो आपको ये बात पता होगी फर्स्ट जनरेशन के अंदर किसका यूज होता है, वैक्यूम ट्यूब का यूज होता है। वैक्यूम ट्यूब के इन्वेंटर किसे माना जाता है? दो पर्सन को माना जाता है। एक तो हो गया आपका जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग, और दूसरा हो गया ली दे फॉरेस्ट। याद रखने का बड़ा ही सिंपल तरीका, फॉरेस्ट में आग लग गई, फॉरेस्ट में आग लग गई, फ्लेम लग गई, तो ओडियोन नाम है जो उसने फर्स्ट आपकी वैक्यूम ट्यूब बनाई थी। Next, which among the following was the world first electronic stored program computer? जिसमें स्टोर्ड प्रोग्राम का यूज किया गया था वो पहला कंप्यूटर कौन सा था, वो आपसे पूछा है। Again very important question, that is Manchester Baby, या इसे आप एडसेक भी बोल सकते हो। एडसेक की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है, वो क्या है? Electronic delay storage automatic calculator. ठीक है जी, किसने बनाया था ये? विकलिस मोरिस ने बनाया था। अब वनीता, मेरी क्लास ये डेली है 11 बजे Bank Pro पर। Next, which of the following are example of analogue computer? Analogue computer का एग्जाम्पल कौन सा है वो आपको बताना है इनमें से। या एनालॉग के लिए हम कौन सी आपके सिग्नल यूज करते हैं उसके बारे में आपसे पूछा गया है, तो वो सारे के सारे ही हैं। All of the above is the right answer. Resistance या जो कंटिन्यूस सिग्नल पर काम करते हैं तीनों ही हैं। Next, which is the first programmable analogue computer? लो जी, फैटल इंफॉर्मेशन पूछ ली। फर्स्ट प्रोग्रामेबल एनालॉग कंप्यूटर कौन सा था वो आपसे पूछा है। फर्स्ट प्रोग्रामेबल एनालॉग कंप्यूटर कौन सा है, वो है Castle clock. Option number C is the right answer. Which of the following are the core mathematical operation which are used in electric analog computer? इनमें से मैथमेटिकल ऑपरेशन बता दो, बस इतना ही आपको कवर करना है जो कंप्यूटर कर सकता है। अब आप बताओ क्या कंप्यूटर के ऊपर मैं इंटीग्रेशन, एक्सपोनेंशियल, इन्वर्जन्स ये सारे कर सकता हूं? यस, बिल्कुल कर सकते हो। All of the above is the right answer. ये फैटल इंफॉर्मेशन का क्वेश्चन है तो आराम से आपको कवर हो रहे होंगे कि क्या आंसर आपको करना है। What controlled the data processing operation in Harvard Mark First? Harvard Mark First, this is the first electronic, sorry, electromechanical computer.
किसके द्वारा डेवलप्ड था? हावर्ड आइकेन के द्वारा। This is the first computer जिसके ऊपर long sequence of arithmetical and logical operation किए गए थे। तो इसके अंदर आपका कंट्रोलिंग यूनिट कौन सी यूज होती थी? तो देखो रिले एंड स्विचिंग डिवाइस दोनों का यूज होता था। Option number D is the right answer. Next, which of the following device is used for video games, flight simulator, training simulators and for controlling industrial robot? तो इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ आ गया है जिससे आप आराम से इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। वीडियो गेम्स के लिए कौन सी आपकी इनपुट डिवाइस का यूज होता है? तो वीडियो गेम के लिए हम यूज करते थे जॉयस्टिक का। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर है। Very very simple question. Next, which are the input device that enable direct data entry into computer system for source document? किसी भी डॉक्यूमेंट को डायरेक्ट कंप्यूटर के अंदर लेकर जाना कैसे आप टारगेट करो, कौन सी डिवाइस का यूज करोगे? तो उसके लिए हम यूज कर लेते हैं दैट इज स्कैनिंग डिवाइस का, स्कैनर का, data scanning device. Option number A आपका बिल्कुल सही, that is a input device, scanner. इसका मतलब स्कैनर ही है। तो स्कैनर का मतलब क्या होता है? ये हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदल देता है। Next, which of the following is the device that is constructed with the series of sensor that detect hand and finger motion? जो क्या करती है, हैंड और फिंगर मोशन को डिटेक्ट करती है, वो कौन सी डिवाइस है वो आपको बताना है। That is known as data glove. Option number B, hand and finger motion को तो उसके लिए ग्लव्स का यूज होगा, डाटा ग्लव आपका बिल्कुल सही उत्तर है। अब आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, unacademy की तरफ से आपका 29 अगस्त को मेगा कॉम्बैक्ट एग्जाम हो रहा है। वैसे हर संडे सुबह 10 बजे आपका एग्जाम होता है जिसमें आपके लिए scholarship रहती है, लेकिन 29 अगस्त वाला जो आपका कॉम्बैक्ट हो रहा है उसमें आपका प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन भी है प्लस scholarship भी है। 50 क्वेश्चन होंगे, सॉरी 36 क्वेश्चन होंगे 50 मिनट के, मैथ रीजनिंग और इंग्लिश आपका सब्जेक्ट होगा। तो इसके लिए ENROL जरूर करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप ENROL करें और ENROL के लिए कोड यूज कर सकते हैं ER10 या ERLIVE।
और ये आपके अदर ऑफर्स हैं जो आप यहाँ पर कवर कर सकते हो। अगस्त में अगर आप ये Subscription लेते हो तो आपको ये ऑफर्स मिल जाएंगे। वन ईयर और टू ईयर आप लेते हो बैंक का Subscription तो आपको एडिशनल मंथ प्लस प्राइजेस आपको ये लग जाएंगे। सीईटी के लिए एंड आईबी इंट्रोडक्टरी के लिए ये सारे आपको ऑफर्स यहाँ दिए गए हैं, तो इसे आप टारगेट कर सकते हैं। और सेकेंडली यहां पर मैं अगर आपको बोलूं तो इसके लिए आप कोड यूज कर सकते हैं ERLIVE, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही अपने कवर अप करेंगे। मिलते हैं आपके नेक्स्ट Session में कुछ शानदार नए क्वेश्चंस के साथ और टारगेट करते हैं आपके कंप्यूटर को। साढ़े तीन बजे आपकी स्पेशल क्लास है आज, उसे ज्वाइन करना मत भूलिएगा, टारगेट करिएगा। Thank you very much.